कुंभ राशि, एक न एक दिन यह होना ही था, दुश्मन भी कांप उठेगा यह देखकर। नमस्कार दोस्तों, जय भोलेनाथ। दोस्तों आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, 22 और 23 जुलाई का आपका कुंभ राशिफल कैसा रहेगा आज इस वीडियो के माध्यम से विस्तार से जानेंगे, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, अंत तक जरूर देखें और हमारी चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए जानते हैं कुंभ राशि के बारे में। दोस्तों परिवार में खुशी भरे पल आएंगे। आप अपने परिवार के लोगों के साथ बेहतर समय व्यतीत करेंगे। आप किसी नए काम में अपनी किस्मत आजमाने की कोशिश कर सकते हैं, जिसका आपको अच्छा फायदा मिलेगा। आत्मबल मजबूत रहेगा। नौकरी के क्षेत्र में आपका प्रभाव भी बढ़ेगा। कई क्षेत्रों से लाभ मिलने की संभावना बन रही है। भाग्य के बलबूते आपको धन लाभ मिलने के संकेत नजर आ रहे हैं। आप कुछ जरूरतमंद लोगों की सहायता कर सकते हैं, जिससे आपके मन को सुकून मिलेगा। प्रॉपर्टी से संबंधित कामों में सफलता हासिल होगी। ससुराल पक्ष से लाभ मिलने की संभावना बन रही है। आप अपने शत्रुओं को परास्त करेंगे। अपने दफ्तर से जल्द निकलने की कोशिश करें और वे काम करें जिन्हें आप वाकई पसंद करते हैं। बीते दिनों में जितना धन आपने आज को बेहतर बनाने के लिए इन्वेस्ट किया था, उसका फायदा आज आपको देखने को मिल सकता है। सामान्य राशिफल की बात करें तो स्वभाव में थोड़ी सुस्ती देखने को मिलेगी। यदि संभव हो तो थोड़ा आराम करके फिर से अपने काम के लिए तैयार रहे। पैसों से संबंधित मामलों पर विचार करना जरूरी होगा। कुछ मामलों में आप धन का अधिक धन खर्च करेंगे। यदि आप अपने इन आदतों पर रोक लगाते हैं तो आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी हो जाएगी। ऑफिस और कार्यक्षेत्र में अधिक चहल पहल बनी रहेगी और आप इसका आनंद भी लेंगे। आपका कोई सहकर्मी आपके लिए कोई बड़ी मुश्किल खड़ी कर सकता है, लेकिन आप धैर्य बनाए रखें। बनाई गई योजनाओं में आपको सफलता मिलेगी। परिवार वालों का हंसी मजाक भरा बर्ताव घर के वातावरण को हल्का फुल्का और खुशनुमा बना देगा। दोस्तों प्यार की मदहोशी में हकीकत और फसाना मिलकर एक होते मालूम होंगे, इसे महसूस करें। घर के कामों को पूरा करने के बाद इस राशि की गृहिणियां आज के दिन फुर्सत में टीवी या फिर मोबाइल पर कोई मूवी देख सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कौन से बातों का ध्यान आपको रखना है उसके बारे में जानते हैं। पुरानी बातों को भूलने में ही फायदा है, उन्हें दोबारा कुरेदने से कोई लाभ नहीं होगा। किसी भी प्रकार के विवादों का निपटारा करने के लिए दिन बहुत ही शुभ है। काम को कल पर टालना आपके लिए हानिकारक होगा। नई नौकरी और नए व्यापार के बारे में आप कुछ सोच सकते हैं जो भविष्य में आपको अधिक लाभ दे सकता है।
आपको कुछ बड़े कदम उठाने होंगे। आपके धन और हिम्मत में वृद्धि हो सकती है, लेकिन उसके लिए स्वयं को मजबूत बनना होगा और खुद को बदलने के लिए तैयार भी रखना होगा। आपके सभी काम समय पर पूरे होंगे। कुछ नए और रोचक अनुभवों से आपका सामना हो सकता है। जीवन के हर पहलू को गंभीरता से ले, हर दिशा से सफलता के योग भी बन रहे हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कि दुश्मन भी कांप उठेगा यह देखकर, ऐसा हमने क्यों कहा, विस्तार से जानेंगे। 22 और 23 जुलाई ये जो दो दिन है, इन दो दिनों में आप कुछ ऐसे काम करेंगे जिससे कि आपके दुश्मन आपसे जल सकते हैं या फिर आपकी अच्छे काम की वजह से उनको दिक्कत हो सकती है। दोस्तों, दुश्मनों को अपनी ताकत दिखाने के लिए आप कोशिश करते रहेगा, काम करते रहेगा, ईमानदारी के साथ आगे बढ़ेगा, कोई भी फर्जी काम मत करेगा, वरना दुश्मनों को आपका वीक पॉइंट पता चलेगा और वो आपको नीचा दिखाने की ताक में रहेगा। इस बात का ध्यान रखेगा, जीवन में आगे अगर आपको लंबे समय तक, लंबे अवधि तक आपको पैसा कमाना है तो आपको ईमानदारी ही बरतनी होगी, ईमानदारी से ही काम करना होगा। वरना क्या होगा, अगर आप फर्जी करके अभी के समय पैसा कमा पाएंगे लेकिन बाद में आपको उससे प्रॉब्लम आ सकती है। इसलिए अभी जो समय मिल रहा है ईमानदारी के साथ काम करेगा और धीरे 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 पैसा इकट्ठा करते हुए सफलता पाते हुए आगे बढ़ेगा। तो चलिए अब बात करते हैं आपका धन राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ ही इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और अगर आपके जीवन में कोई प्रॉब्लम चल रही है या फिर कोई परेशानी आपको बार बार सता रही है, उसका अगर हल ज्योतिष शास्त्र के अनुसार और कुंडली के आधार पर जानना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। इस वीडियो में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर दिया गया है उस नंबर पर कॉल करें अथवा व्हाट्सएप मैसेज करें, हमारी तरफ से रिप्लाई झट से मिल जाएगा और आपके सभी प्रॉब्लम परेशानियों का समाधान भी किया जाएगा। तो चलिए जानते हैं आपका धन राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। दोस्तों, दिन की शुरुआत एक गुप्त संबंध या फिर मीटिंग से हो सकती है। काम में कोई भी महत्वपूर्ण फैसला लेने से बचें, क्योंकि किसी पर विश्वास करना आपके लिए घातक हो सकता है। आपके नम्र और कुशल व्यवहार से आपको लाभ होगा। बदनामी के डर से अपने कर्तव्यों को ना भूल जाएं। आपका बिजनेस पूरी तरह से संतोषजनक है। काम के प्रति अपने लक्ष्यों को फिर से निर्धारित करें, इससे आपको फायदा जरूर होगा। पुराने विचार आपको निराश नहीं करेंगे, किंतु नए प्रोजेक्ट में निवेश करने के लिए भी यह अच्छा समय है। आप अपने आप को शांत रखें, क्योंकि कुछ स्थितियों में आप अपना आपा खो सकते हैं। कुछ भी क्रोधित तरीके से न बोले कि किसी को वो आक्रामक या फिर गलत लगे।
इस समय इस बिंदु पर अनभिज्ञ रहें और बाद में एक परिकृत तरीके से अपना रोष बाहर निकालें। आप खुश रहें क्योंकि आपने काफ़ी धन एकत्रित कर लिया है, जो कि आप विलासिता से भरी वस्तु पर खर्च भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं आपका करियर राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। आप चाहे ऑफिस में काम करते हैं या फिर स्कूल में पढ़ते हैं, आप अपने प्रदर्शन को लेकर खुश हो सकते हैं। आपके बॉस व प्रशिक्षक आपकी मेहनत पर नज़र रखे हुए हैं। अपने काम से काम चोरी करके आपको अपने टीचर या फिर बॉस को नाराज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आपको अपने जीवन में आगे बढ़ना है, अगर आपको एक के बाद एक सफलता हासिल करना है, चाहे आप काम करते हैं तो अपने बॉस को कभी भी नाराज़ मत करें। अगर आप पढ़ाई करते हैं तो अपने टीचर को नाराज़ मत करें। अगर आप कहीं पर दलाली का काम करते हैं तो सामने वाला जो भी कस्टमर है उसको ज़्यादा नाराज़ ना करें, तभी आप जीवन में आगे बढ़ पाएंगे। लव राशिफल की बात करें तो आप अपने जीवन से खुश और संतुष्ट हैं क्योंकि आपका प्रियतम आपका सच्चा दोस्त है जो आपसे सब कुछ शेयर करता है। पिता या शिक्षक को हुए घाटे से आपका निजी जीवन प्रभावित होगा। अपने सोना को अपनी पसंदीदा गतिविधियों में शामिल करें और उसे पैम्पर करना ना भूलें। आपको प्यार के मौके अपने कार्यस्थल, पार्टी या किसी अन्य अवसर के माध्यम से मिल सकते हैं। स्वास्थ्य राशिफल की बात करें तो हो सकता है कि आप जिन्हें प्यार करते हैं उनकी सेहत को लेकर आपको भयानक पलों का सामना करना पड़ जाए। चिंता ना करें, आप पूरी सावधानी बरतें। कम से कम आप उन्हें भावनात्मक रूप से तो बांधे रखें। तो कुछ इस तरह से आपका जो कि कुंभ राशिफल रहने वाला है। दोस्तों, वीडियो में बताई गई जानकारी जो कि ज्योतिष, पंचांग, मान्यताओं और धर्म ग्रंथों से दी गई है। हमारा उद्देश्य महज सूचना पहुंचाना है। आप इसे सूचना हेतु लीजिएगा। इसके अतिरिक्त अगर आप मानते हैं, अपनाते हैं या इनका उपयोग करते हैं तो इससे पहले अपने नज़दीक के कुल पंडित से अवश्य संपर्क करेगा। आप चाहे तो trending rashifal से भी संपर्क कर सकते हैं। कुंडली और इसमें मामूली सा बदलाव हो सकता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।